राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमने ड्रेस बनाई है नौ दस नंबर कान्हा जी के लिए। हो सकता है ये ग्यारह नंबर को भी आ जाए, क्योंकि ये ऊन कुछ ऐसा है कि कुछ मतलब कि अच्छा खींचता है, देखिए, है ना। तो ये नौ दस ग्यारह तक को ये ड्रेस आ सकती है। और इसके बूट मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ, ये ड्रेस भी अपलोड कर चुकी हूँ। अब हम बनाने वाले हैं इसके साथ की कैप। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना दस नंबर का क्रोशिया और सेम ऊन जिससे हम बना रहे हैं, और इंच टेप से मैंने नाप लिया हुआ है, फिर भी ये हमारे तीन नंबर साइज़ में आ जाएगी कैप। आप इस तरीके से अपने कान्हा जी के सर की गोलाई का नाप ले लीजिएगा और उस हिसाब से बनाइएगा। मैंने जो नाप लिया है वो इस तरीके से आठ इंच के करीब इस तरीके से गोलाई है। तो ये थोड़ा सा खींचेगा तो थोड़ा सा बड़ा भी होके आ जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इस तरीके से हम सबसे पहले चेन बना लेंगे, एक और ये दो, तीन चेन मैंने बनाई है। और जो फर्स्ट चेन है उसमें से हम डबल क्रोशिया लेंगे इस तरीके से। आप मैजिक रिंग भी बना सकते हैं, लेकिन हम इसी चेन में से लेंगे। एक, तीन चेन, एक ही होगी, दो, तो लास्ट वाली चेन में से हम इस तरीके से तीन, चार, ये देखिए पाँच, आठ स्टिच हम इस तरीके से डबल क्रोशिया की लेंगे। तो देखिए आठ स्टिच हम ले चुके हैं, लेकिन हम इसमें दस कर देते हैं क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम इसे उनको इस्तेमाल कर रही हूँ, तो इसे दस ले लेते हैं इस तरीके से। इसमें नौ और ये दस, ठीक है, दस हमने ले ली है। अब जो ये पहले हमने तीन चेन ली थी, ये इसके ऊपर जो चेन है यहाँ से हम इस तरीके से स्लिप स्टिच ले लेंगे। चाहे तो आप सीधी सी बनाकर सिल भी सकते हो, वो भी बहुत आसान तरीका होता है, ठीक है। इस तरीके से दस हो गई हमारी और इसको हमने स्लिप स्टिच से जोड़ दिया। अब यहाँ पर तीन चेन ले लेंगे, एक, दो और ये तीन, और सेम यहीं से फर्स्ट चेन में से ही हम डबल क्रोशिया ले लेंगे। ये दस स्टिच है, हर एक में से हम दो दो लेंगे तो ये बीस हो जाएंगी। देखिए एक ही हो गई, एक ही, चाहे तो आप इसे मत गिनिए, और यहीं पर हमने एक और ले लेनी है, ठीक है। ये दो हो गई। ऐसे हम हर चेन में से ये देखिए इस तरीके से इसमें थोड़ा दिखाई कम देता है। दो दो ले लेंगे तो टोटल ये बीस स्टिच हो जाएँगे हमारी। ऐसे हम दो दो सब लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने बना ली, टोटल हमारी तीस स्टिच हो गई है। अब हम फिर से इसी तरीके से यहाँ से इसको नहीं गिन रहे हम, जैसे हमने पहले बताया, ऊपर वाले चेन में से स्लिप स्टिच स्टिच ले लेते हैं। तो ये देखिए हमारी इस तरीके से तीस हो गई है, ठीक है। ये देखिए अब बनाने से पहले हमने यहाँ स्लिप स्टिच ले ली है। बनाने से पहले मैं हमने जो गोलाई नापी है वो भी इस तरीके से नाप लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। यहीं पर आपका जो भी स्टिच हमने बढ़ानी थी बढ़ा ली, अगर हमें ज़रूरत होगी तो और बढ़ाएंगे। तो ये धागा निशानी के तौर से यहाँ रख लिया मैंने, इस तरीके से बिना खींचे मैं ऐसे करूँगी। ये देखिए सात और ये आठ, बिल्कुल सही बनी है हमारी। अब हमें इसे और ज़्यादा नहीं बढ़ाना, अब हम इसकी लेंथ बढ़ाएंगे। तो एक दो तीन हो गई हमारी, और इसको हम दो रो और बना लेते हैं, फिर देखते हैं कितना लंबा होता है, ठीक है। तो हर उस चेन में से हमने तीन चेन ले ली, हर चेन में से एक एक बार ही लेनी है, ठीक है। अब तीस ही रखनी है, ठीक है। इस तरीके से हम दो रो बना लेते हैं, फिर नापते हैं कितनी लंबी कैप बनी है हमारी। तो ये देखिए हमने एक दो तीन चार पाँच, पाँच जो है राउंड बना लिए हैं, और इंच टेप से देखें तो ये तीन इंच के करीब ही है, पौने तीन इंच, तो बिल्कुल ठीक बना है। तो जैसे मैंने आपको नाप के दिखाई इसकी इस तरीके से गोलाई, ठीक है ना, ऐसे नाप के दिखाया था मैंने, ये देखिए। तो ये बनाते बनाते थोड़ा सा और खुल जाता है। तो इसे अगर आप बिल्कुल फिटिंग में बनाना चाहते हैं तो आप जो है बीस की बजाय अठारह स्टिच यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ नौ स्टिच लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये हमारा कैप बन के तैयार है। जैसे हमने बताया कि ये थोड़ा सा बालों के ऊपर भी आप बनाएंगे तो अच्छी फिटिंग आएगी, और नौ और दस नंबर के हिसाब से बना रहे हैं इसलिए हमने ये इतना लिया। अब हम क्या करेंगे, या तो आप ड्रेस वाला ये जो फ्लावर है, एक फ्लावर आप यहाँ साइड में लगा लीजिए, बहुत सुंदर लगेगा। या फिर चारों तरफ आप हमेशा जैसे किनारी करते हैं वो भी बना सकते हैं, लेकिन मैं एक ही फ्लावर लगाऊंगी क्योंकि मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो हम एक लाइन सिंगल क्रोशिया की बनाएंगे, हर चेन में से इस तरीके से एक एक बार सिंगल क्रोशिया ले लेंगे। और जब ये सिंगल क्रोशिया लेते हैं तो यहाँ पर आप, आपको लगता है कि आपका कैप बहुत लूज़ बन गया है, तो यहाँ पर आप खींच के थोड़ा सा सिंगल क्रोशिया लेंगे तो आपकी कैप जो है थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैं सिंगल क्रोशिया लूँगी। तो देखिए हमने सिंगल क्रोशिया ले लिया। अब हम अपना लाइट कलर का धागा लगाएंगे, ठीक है। और कहीं से भी आप शुरू कर दीजिएगा इस तरीके से।
ठीक है, हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, इस तरीके से घुमाया और हर चेन में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर लास्ट में एक फ्लावर बनाएंगे बस बड़ा सा। ठीक है, उसे आप कैसे सेंटर में पहनाइए कान्हा जी को, तो जैसे भी आप पहनाइए बहुत सुंदर लगेगा। ठीक है, तो अभी हम हर चेन में से हाफ डबल क्रोशिया की एक लाइन बनाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने आउटलाइन कर ली है। आप चाहे तो पगड़ी भी बना सकते हैं, लेकिन ड्रेस से मैचिंग बना रहे हैं, और चाहे तो इस तरीके से छोटे वाले फ्लावर चारों तरफ भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ एक ही बनाऊंगी। ठीक है, तो पहले हम यहाँ से शुरू किया था तो यहाँ पर हम इस तरीके से जोड़ देते हैं। अब यहीं से हम फ्लावर बनाना शुरू कर देते हैं। एक, दो और ये तीन, यहाँ पर हम छः चेन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ठीक है, और यहीं पर हम इस तरीके से डबल क्रोशिया ले लेंगे। तो गड़बड़ हो गया। तो ये देखिए हमने इस तरीके से बारह स्टिच ले लिए। यहाँ से गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। ठीक है, तो ड्रेस आपने देखी हुई है, इस तरीके से देखिए साइड में आएगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो एक ही ये बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ से देखिए जहाँ से हमने शुरू किया था, ये तो स्टिच बनाई ना डबल क्रोशिया की, इसको नहीं, यहाँ से हमने इस तरीके से ये स्टिच को लेके खींच कर यहाँ ले आना है। ये देखिए फ्लावर, तो यहाँ मोती वगैरह आप लगा सकते हो जैसे मैंने पहले ही बताया आपको। अब यहाँ से एक चेन ले लेंगे ऐसे एक ही बस, ठीक है, और यहाँ पर आके स्लिप स्टिच लेके यहाँ पर धागे को कट कर देंगे। ठीक है, और जो एक्स्ट्रा धागा है इसको अंदर की तरफ से ले जाके इस तरीके से छुपा देंगे। ठीक है, तो देखिए इतना इस तरीके से आप साइड में फ्लावर करके आप कान्हा जी को या आप सेंटर में ऐसे भी उड़ा सकते हो, साइड में कर सकते हो, और यहाँ पर एक मोर पंखी लगा सकते हो, बहुत सुंदर लगेगी। ठीक है, बहुत सिंपल सी है लेकिन बहुत ही प्यारी सी लग रही है। देखिए तो देखिए बन गई हमारी कैप हमारी ड्रेस के साथ में, बहुत ही प्यारी सी लग रही है। तो कुछ आप इस तरीके से इसे पहना सकते हैं। यहाँ पर मोर पंखी लगाएंगे, बहुत सुंदर लगेगी। यहाँ कोई स्टोन वगैरह आप लगा सकते हैं, जैसे भी आप इसे सजा सकते हो। तो ये हमारे घर के पास में नज़दीक में मंदिर है, जिन गोपाल जी के लिए मैं बनाने जा रही हूँ। तो मैंने बूट पहले बना लिए, तो प्रॉपर ड्रेस हमारी बन गई है। अब देखते हैं कब जाना होता है, कब उन्हें पहनाना होता है। तो देखिए ये इस तरीके से आएगी, बहुत ही प्यारी सी, कलर तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो मुझे उम्मीद है आपको भी अच्छा लगा होगा। तो बूट मैं पहले बना चुकी हूँ, उसका लिंक ये सब नीचे मैं डिस्क्रिप्शन पे डालती हूँ, कहीं पर नहीं दिखता तो कोई नहीं, आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको लिंक भी दे दूँगी। कहीं को दिखाई नहीं देता, आजकल पता नहीं क्या हो रहा है, मेरी वीडियो भी लोग कहते हैं मेरा हमारे पास नहीं आ रही, पर कोई नहीं, ठीक है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, राधे राधे लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।